समू की महिलाओंने की सिकायत समू की महिलाओं को जो रोजगार के लिए रुपए सरकार के दोरत दिये जाते हैं वह बहुत कम है यह महिलाओं का कहना है महिलाओंने इसको लेकर की सिकायते की है और उसके बाद समू की महिलाओं का कोई भी सहरी आजीविका मिशन के तहद गठित सेमसाता समूख की महिलाओं ने रोजगार के लिए कम रासी मिलने और उत्पादों की बिक्रिन नहीं होने की सिकायत की सरकिट हाउस में सनीवार को सांसर डाक्टर रीता बगुड़ जोसी के साथ समवाद में समूख की महिलाओं ने कहा कि इस रोजगार के लिए मिलने वाले दस हजार रुपए बहुत कम है उत्पादों को बेचने के लिए उनके पास कोई प्लेट फार्म नहीं है समान नहीं बिकने से खराब हो जाता है और इससे उनका मनवल टूटता है समूख की महिलाओं ने महिलाओं की पीड़ा सुनने क जबास आसन ने उत्पादों की विक्री के लिए व्यापार संग्टर्नों से बात कर प्लेट फार्म दिलाने का स्वासन दिया इसके लिए जिले बेतानात अधिकारियों की पतनियों से भी बातचीत की गए सदों ने उतपाद की बिक्री के लिए आनलाइन प्रेट फार्म बनाने की बात कही है समात के दोरा अंडेर डूडा की परियोजना अधिकारी वर्थ का सिंग ने मार्केटिंग करने वाली कंपणियों के जर ये उतपाद बिक्री की सुधा की जानकारी भी दी महिलाओं ने अपनी मागों को ले करके जो भी सिकायते यहां पर की है वह बिल्कुल सही है क्योंकि सोरोजगार इस्थापित करने के लिए अपना सोरोजगार सुरू करने के लिए तो महिलाओं को 10,000 जो दिये जा रहे हैं वो बेहद ही कम है 10,000 में कुछ नहीं होगा और उसके बाद महिलाओं को पैस कोई प्लेट फार्म नहीं है कि वो अपने उत्पादों की विक्री कर सके उसके बाद अगर जैसे कोई भी उत्पार वो तैयार करें वो बहुत कम है इसके बाद समू की महिलाओं को सरकार एक प्लेट फार्म उपलब्द कराए जहां पर समू की महिले अपने अपने उत्पादों की विक्री कर सके ताकि उन्हें और भी आसानी हो रोजगार करने के लिए बागी तो आप सो भी जानते ही हैं तो आप लोग इस वीडियो को सेयर करिएगा वीडियो को लाइक और चायों को सब्सक्राइब करें